हाँ देखिए mathematics class ninth exercise 13.3, ठीक है। तो इसका सिक्स क्वेश्चन है, सिक्स नंबर। यहाँ लिखा है the slant height and the base diameter of conical tomb are 25 metre and 14 metre. देखो स्लैंट हाइट ये है 25 और बेस डायमीटर, बेस का डायमीटर ये है, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं, स्लैंट हाइट को हम एल बोलेंगे, एल बोलते हैं, और ये कितनी है 25 मीटर। बेस डायमीटर डी ये है 14 मीटर, ठीक है। तो आर कितना हो जाएगा इसका हाफ, 7 मीटर, ठीक है। आगे लिखा है find the cost of white washing its curve surface. इसके कर्व सरफेस पे वाइट वॉश किया जाएगा चारों तरफ, ठीक है। तो at the rate of 210 पर 100 मीटर स्क्वायर, ठीक है ना, यानी 210 अपॉन 100 कर देंगे जब इंटू करेंगे तब, ठीक है। तो यानी कि इसका कर्व सरफेस एरिया पहले पता करना है हमें, और उसमें जब कॉस्ट फाइंड करेंगे तो 210 का इंटू करेंगे और 100 का डिवाइड देंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे कर्व सरफेस एरिया फाइंड कर लेते हैं, कर्व सरफेस, ठीक है, एरिया पाई आर एल, कौन का कर्व सरफेस एरिया, कॉनिकल है ना, कॉनिकल टेंट टॉम, तो कॉनिकल है तो कौन का surf-, curve surface area pi R L होता है, ठीक है। एल की वैल्यू है, आर की भी वैल्यू है, तो यहाँ पे इसको पहले सॉल्व करते हैं। देखो पाई की वैल्यू 22/7, आर की वैल्यू जो है वो 7 है, एल की वैल्यू 25, 7 से तो 7 कैंसिल हो जाएगा, 25 का इसमें इंटू कर दो, 25 टू या 50 की 0, 5 कैरी आई, 25 टू या 50 और 5 55, इतना मीटर स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो कर्व सरफेस एरिया आ गया। अब हमें क्या फाइंड करना है, cost, cost of white washing लिखेंगे now cost of white washing. तो कॉस्ट क्या आएगी, 210 का इसमें इंटू कर देंगे, 550 में 210 का इंटू करेंगे और 100 का डिवाइड देंगे, क्योंकि पर 100 मीटर स्क्वायर लिखा है, इसका डिवाइड देंगे। तो ये किस में आ जाएगा अब रुपीज़ में, कॉस्ट है, ठीक है। जीरो से ये जीरो कैंसिल, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, 21 का इंटू 55 में कर देंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा 1155, ठीक है, इतने रुपए आ जाएंगे।